दोस्तों कैसी हो आप लोग, स्वागत है आपका Filmi Explain के बॉक्स कलेक्शन के एक नए एपिसोड में। 13 जनवरी उन्नीस को रिलीज़ हुई थी Karan Arjun, जिसने इंडियन बॉक्स पर और बॉलीवुड बॉक्स पे ब्लॉकबस्टर बनने का टैग लगवाया था। भाई साहब उन्नीस सौ पचानवे में रिलीज़ होने Karan Arjun Movie का बजट था छः करोड़ का, जिसने जिसने life time India gross collection में इकतालीस करोड़ पचास लाख रुपए का धंधा करके Karan Arjun ने लाइफ टाइम ओवर्स मार्केट में एक करोड़ साठ लाख रुपए का धंधा करके Karan Arjun ने उन्नीस सौ पचानवे के टाइम दुनिया भर के बॉक्स पे तिरतालीस करोड़ दस लाख रुपए की कमाई करके ब्लॉकबस्टर बनने का टैग लगवाया था। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा उन्नीस साल उनतीस साल के बाद दोबारा से Karan Arjun को 22 नवंबर वाले दिन दोबारा से री रिलीज़ किया गया और फिल्म की री रिलीज़ इतनी दमदार है जो आज तक की इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्म की रिलीज़ डेट है, जिसे कोई भी एक ऐसी फिल्म नहीं है जो दोबारा से री रिलीज़ हुई और उसको इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला हो। Karan Arjun को दोबारा से इंडियन बॉक्स पे 1114 थिएटर्स के अंदर री रिलीज़ किया गया है और 2208 शोज़ काउंट हुए हैं, जबकि ओवर्स मार्केट में Karan Arjun को 250 थिएटर्स के अंदर रिलीज़ किया गया है। ये अब तक की किसी भी फिल्म की दोबारा से री री रिलीज़ की सबसे हाईएस्ट थिएटर्स में रिलीज़ होने का रिकॉर्ड है और सबसे हाईएस्ट शोज़ काउंट होने का रिकॉर्ड है। मे बी एक्सेप्टेशन है कि Karan Arjun दोबारा से री रिलीज़ होकर इंडियन बॉक्स पे और वर्ल्ड बॉक्स पे 10 से 15 करोड़ का कमाई कर लेगी, जो इतिहास के पन्ने में सबसे बड़ा किसी भी फिल्म को दोबारा से रिलीज़ होने का कलेक्शन होगा। Karan Arjun को इंडियन भर के बॉक्सेस पे दोस्तों ग्यारह सौ चौदह थिएटर्स के अंदर रिलीज़ किया गया, लगभग तेरह सौ स्क्रीन के ऊपर रिलीज़ किया गया है। दोस्तों भाई साहब Karan Arjun ने अपने पहले दिन इंडिया में रिलीज़ होते ही पैंतालीस लाख रुपए का धंधा कर डाला। इंडियन ग्रॉस कलेक्शन में पैंसठ लाख रुपए से लेके पचपन लाख रुपए की कमाई हमको देखने को मिली है, जबकि Karan Arjun ने अपने पहले दिन ही है ओवर्स मार्केट में बीस लाख रुपए की कमाई करके Karan Arjun अपने पहले दिन दुनिया भर के वक्त पे लगभग दोस्तों पचहत्तर लाख रुपए का धंधा करने में सफल हो पाई है। लेकिन दोस्तों आज है सैटरडे, दोबारा से इस फिल्म का जब री रिलीज़ होने का दूसरा दिन है यानी तेईस नवंबर। आज दोस्तों Karan Arjun ने पूरे भारत में इंडियन बॉक्स पे पूरे पैंसठ लाख रुपए की कमाई करके ओवर्स मार्केट में तीस लाख रुपए का धंधा करके दुनिया भर के वक्त पे एक करोड़ के आंकड़े को छुआ है, जबकि फिल्म संडे को भी एक करोड़ की कमाई कर सकती, मंडे को मैं भी तीस पैंतीस लाख रुपए का आपको कलेक्शन देखने को मिलेगा। लेकिन मैं आपको बता चुका हूँ, ट्रेड एक्सपर्ट का ये कहना है कि दोबारा ये फिल्म री रिलीज़ होकर पूरे भारत में दस से बारह या मे बी पंद्रह करोड़ की कमाई करेगी। इसी हिसाब से फिल्म सिनेमा हॉल में दस बीस दिन अगर चलती है तो फिल्म आराम से दस से बारह करोड़ का आंकड़ा टच कर लेगी। एक बार फिर से पब्लिक की यादें ताज़ा हो जाएंगी। Karan Arjun को उनतीस साल के बाद आप लोग देख पाओगे, आपको यंग वर्जन में Salman Khan shahrukh Khan दिखाई देंगे। अब तो ओल्ड वर्जन होने वाले हैं, लेकिन उस टाइम में ये फिल्म बॉक्स पर ब्लॉकबस्टर बनी थी। आज भी पब्लिक इस फिल्म को बेहद प्यार दे रही है। इस फिल्म को पब्लिक साइड में अच्छे रिव्यूज़ देखने के साथ साथ बहुत ही अच्छा रिस्पांस देखने को मिल रहा है। आप लोग इस फिल्म को बड़े पर्दे पर पूरे परिवार के साथ देखिए, आपको ये फिल्म बेहद पसंद आएगी। दोस्तों पुराने दौर की जो मूवीज़ होती हैं वो पब्लिक को आज भी बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। उन मूवीज़ के अंदर एक अलग ही एक्टिंग थी, एक अलग ही इमोशन था। ये वो एक्टिंग तो आज के दौर में देखने को मिलती ही नहीं। उस टाइम के जो एक्टर थे उनका कोई मुकाबला नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।